नमस्कार, मैं हूँ sandeep chaudhary. आज Seedha Sawal में मैं बात करूँगा अमृत काल की, संकट काल की और चौथे खंबे की, चौथे स्तंभ की। अब दरअसल सरकार यह दावा कर रही है, ताल ठोक रही है कि हम, यानी कि भारत, ये देश अमृत काल में प्रवेश कर चुका है और आने वाला वक्त हमारा होगा, हम विश्व गुरु बनने जा रहे हैं। लेकिन जो लोकतंत्र का ये चौथा खंबा है, स्तंभ है, हम, पत्रकारिता और पत्रकार, क्या ये खंबा दरअसल दरक रहा है और पत्रकारिता का एक संकट काल चल रहा है क्या? और यह सवाल किस लिए? क्योंकि विपक्षी जो गठबंधन है, जो अपने आप को India कहता है, उसने चौदह एंकर्स के बहिष्कार का फैसला कर लिया है। यानी कि वो जो टॉक शोज करते हैं, जो कार्यक्रम करते हैं, अब उसमें विपक्षी खेमे से कोई नुमाइंदा, कोई प्रवक्ता हिस्सा नहीं लेगा। यह घोषित बहिष्कार कर दिया है। अब यहाँ पर इन पत्रकारों, इन एंकर्स के नाम बताना जरूरी नहीं है, वैसे भी आपको पता होंगे। जरूरी क्या है? सवाल। और वो कौन सा सवाल है? क्या इस तरह से पत्रकारिता का गला घोटा जा रहा है, दबाया जा रहा है, डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है पत्रकारों को? या यह नौबत क्यों आई है? यह अपने आप में एक बड़ा सवाल है। और इसी सवाल से जुड़ी एक और समानांतर धारा है, वो है पत्रकारों तो पत्रकारों की निष्पक्षता, उनकी विश्वसनीयता, उनका भरोसा। क्या लोगों का विश्वास पत्रकारिता में, आज के मौजूदा दौर की पत्रकारिता में डगमगाने लगा है? सवालों के घेरे में है क्या पत्रकारिता? गोदी मीडिया एक आम चलन का शब्द हो गया है। ये गोदी है, ये तो जी फलाना है, ये सरकार विरोधी है। भाई केंद्रीय मंत्री प्रेस्टिट्यूट कह देते हैं पत्रकारों को, केंद्रीय मंत्री।
क्या यह पत्रकारिता का हाल हो गया है? अब जो विपक्षी महागठबंधन है, उन्होंने जब यह बहिष्कार का ऐलान किया तो उन्होंने क्या कहा, तर्क क्या दिए, दलील क्या दी? पवन खेड़ा कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं, उनकी मीडिया सेल में भी अहम जिम्मेदारी है। वो कहते हैं कि रोज शाम नफरत की दुकानें सजाई जाती हैं, हम नफरत के बाजार के ग्राहक नहीं बनेंगे। तो नफरत के बाजार की पोल क्यों नहीं खोलते? या ये सिर्फ नफरत के बाजार की बात नहीं है, बात उससे भी कहीं आगे है। प्रियंका चतुर्वेदी शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट की राज्यसभा सांसद भी हैं, वो कहते हैं पिछले कई सालों से कुछ पत्रकार विभाजनकारी नफरत से भरे प्रोग्राम चलाते रहे और इसके नतीजे साफ तौर पर दिख रहे हैं। उधर सत्ताधारी बीजेपी और तमाम नेता, राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा से लेकर तमाम लोग विपक्ष को घेरने के लिए निकल पड़े। जेपी नड्डा ने कहा कि इतिहास में ऐसे कई मौके आए हैं जब कांग्रेस ने मीडिया पर पाबंदी लगाई है। वो 1975 के आपातकाल में भी चले गए कि यह तानाशाही है, इनकी तो फितरत है, इनके डीएनए में है प्रेस को दबाना। अनिल बलूनी जो मीडिया हेड हैं बीजेपी के, वो कहते हैं घमंडिया गठबंधन में शामिल दलों का पत्रकारों पर बैन दमनकारी और तानाशाही की सोच को प्रदर्शित करता है। दमन किया जा रहा है, तानाशाही वाली सोच है। और जब 1975 की इमरजेंसी का जिक्र होता है तो इमरजेंसी में क्या हुआ था, वो बातें भी आपके सामने पेश करना जरूरी हो जाता है। प्रेस के खिलाफ सेंसरशिप तो हुई बाकायदा, मतलब अफसर पहले वो देखते थे क्या क्या खबर छाप रहे हो। इंडियन एक्सप्रेस ने तो पूरा पहला पन्ना काला छाप दिया था। अखबारों के बिजली जो दफ्तर थे उनकी बिजली सप्लाई काट दी गई। सात हजार, सेवन थाउजेंड पत्रकारों को गिरफ्तार भी किया गया था। और हालत मीडिया की उस वक्त ऐसी हो गई थी कि 1977 में सूचना और प्रसारण मंत्री बने लाल कृष्ण आडवाणी ने कहा था, you were asked to bend, you crawled, कि आपको सिर्फ झुकने के लिए कहा गया था, लेकिन आप तो साष्टांग हो गए, आप तो लेट गए थे। पर यह तो राजनीतिक हमलों की बात हो गई। सब अपना अपना चश्मा पहनकर तथाकथित सच को आपके सामने रख रहे हैं, लेकिन दरअसल हकीकत क्या है, इसे भी थोड़ा कुरेदने की जरूरत है। जो फ्रीडम ऑफ प्रेस इंडेक्स है, यानी कि प्रेस की आजादी में 180 देशों में भारत कहां खड़ा होता है, इस पर निगाह डालनी भी जरूरी हो जाती है। 2023 में 180 देशों में हम 161वें नंबर पर हैं, 161वें नंबर पर। 2013 में हम 140वें नंबर पर थे 180 मुल्कों में। मतलब तब भी कोई ऐसा अमृतकाल पत्रकारिता का नहीं आया हुआ था, लेकिन हालात बद से बदतर ही हो रहे हैं। इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि हर साल औसतन 3 या 4 पत्रकारों की हत्या कर दी जाती है और पत्रकारों पर पुलिस, राजनीतिक, आपराधिक और भ्रष्ट अधिकारियों की हिंसा होती है। और यह केंद्र तक की बात नहीं है, राज्यों में भी देखेंगे, उत्तर प्रदेश हो, कोई मिड डे मील स्कीम में कि नमक और रोटी दी जा रही है, ऐसा प्रताड़ित किया जाता है, परेशान किया जाता है पत्रकार को, किसी को जेल में डाल दिया जाता है, किसी की हत्या कर दी जाती है, कोई ममता बनर्जी के खिलाफ कुछ बोल दे पश्चिम बंगाल में तो उसे गिरफ्तार कर लिया जाता है। यही काम एम के स्टालिन करते दिखते हैं तमिलनाडु में, राजस्थान में भी इस तरह की खबरें आई हैं। तो ये सत्ता का चरित्र है क्या? प्रधानमंत्री मोदी ने 9 साल में कोई पत्रकार वार्ता नहीं की है, कोई सवाल नहीं लिया है, 100 से ज्यादा मन की बात कर ली, लेकिन पत्रकारों के सवालों का जवाब नहीं दिया है। तो सत्ता चाहता है क्या कि पत्रकार उनकी बोली बोलें, केंद्र में हो, राज्य में हो, सरकार किसी की भी हो। पर जब हम सत्ता के चरित्र की बात करते हैं तो पत्रकारिता के चरित्र की बात ना करें तो बात अधूरी रह जाएगी, चर्चा भी अधूरी रह जाएगी। मैं और ABP news, हम पत्रकारिता की आजादी के पूरे पक्के 100% पक्षधर हैं और हमारा साफ मानना है कि जो ये लक्ष्मण रेखा है पत्रकारिता की, वो भी हम पत्रकार ही तय करेंगे। ये सरकारें नहीं तय कर सकती हैं कि हम क्या सवाल पूछें और क्या सवाल ना पूछें, किस खबर को चलाएं और किस खबर को ना चलाएं। लक्ष्मण रेखा है, पर यह संवैधानिक हक दिया गया अभिव्यक्ति की आजादी का। पर पत्रकारिता की आजादी के मायने क्या एजेंडा सेट करना हो जाता है, प्रोपेगेंडा चलाना हो जाता है।
एक नैरेटिव गढ़ना सत्ता के पक्ष में, सवाल सत्ता से कम, और सत्ता तो आती जाती रहती है, अलग-अलग पार्टियां आती हैं, पर मौजूदा दौर में सत्ता से सवाल कम और विपक्ष को लगातार कटघरे में खड़ा करने की कोशिश भी की जाती है क्या? और जो असल मुद्दे हैं, आपसे, मुझसे, आम आदमी की जो जरूरत हैं, जो मसाइल हैं, जो परेशानियां हैं, जो चिंताएं हैं, जो अपेक्षाएं हैं, आकांक्षाएं हैं, उन मुद्दों को दरकिनार कर, उनको तिलांजलि देकर आग लगाने वाले भड़काऊ गैर जरूरी जो मुद्दे हैं उन पर रोज बरोज चर्चा करना, क्या ये पत्रकारिता का धर्म है? मैं पत्रकारिता के धर्म की बात कर रहा हूं। हम खबर नवीस हैं, हम जरिया हैं, जो होता है वो आप तक निष्पक्ष तरीके से पहुंचे, उसके बाद आप इसे किसे अंदाज में किस तरह से ग्रहण करते हैं वो आपकी मर्जी। पर यहां पर पत्रकारों के लिए लक्ष्मण रेखा अब राजनीतिक दल खींचते दिखाई दे रहे हैं क्या? और इससे किसका भला होगा? इसी पर ये कड़वे सवाल हैं आज मैं चर्चा करने वाला हूं। पर पहले सुनिए राजनीतिक आरोप प्रत्यारोप।
शाम को पांच बजे कुछ चैनल्स पर नफरत का एक बाजार सजाया जाता है। हमें नफरत मुक्त भारत की दिशा में एक कदम उठाना था। आज एक निर्णय लिया गया, कुछ एंकर्स को चिन्हित किया जाए और उनके इस तरह के शोज में, इवेंट्स में हम लोग न जाएं। समाज में अगर आप नफरत पैदा करेंगे और वो भी ऐसी नफरत जो कि हिंसा का रूप ले ले, हम उसमें भागीदार नहीं रहेंगे।
फारूक अब्दुल्ला जैसे लोगों को एक मुख्य स्थान इन राजनीतिक पार्टियों ने दिया हुआ है अपने अलायंस में, अपने पार्टी में, अपने अपने ग्रुप में। उनको बॉयकॉट नहीं करते हैं, मगर बॉयकॉट करने की बात आती है तो लोकतंत्र में पत्रकारिता को किस प्रकार बॉयकॉट करना है उसको लेकर ये लोग आगे बढ़ रहे हैं।
ऐसे में आज का Seedha Sawal, पत्रकारों का बहिष्कार किसका होगा उद्धार? सत्ता पक्ष का, विपक्ष का, पत्रकारिता का या देश का? और देश का अमृतकाल, पत्रकारिता का संकट काल। हम सबसे सवाल पूछते हैं, अपने गिरेबान में भी झांकने को तैयार हैं क्या? पत्रकार खुद से सवाल पूछ सकते हैं क्या? सारी बातें होंगी चर्चा में। मेरे साथ बीजेपी की तरफ से महेश वर्मा, कांग्रेस की राष्ट्रीय प्रवक्ता, खुद पत्रकार रह चुकी हैं, फॉरमोस्ट बिजनेस जर्नलिस्ट रह चुकी हैं सुप्रिया श्रीनेत, वरिष्ठ पत्रकार रामकृपाल सिंह, आशुतोष किसी परिचय के मोहताज नहीं है, सत्य हिंदी डॉट कॉम नाम का डिजिटल प्लेटफॉर्म भी चलाते हैं। और प्रभु चावला, एक और वरिष्ठ पत्रकार, सीधी बात कार्यक्रम इनका बड़ा लोकप्रिय हुआ था और आज मैं इनसे कुछ सीधे सवाल भी करने वाला हूं। लेकिन पहले सुप्रिया, पत्रकारों का बहिष्कार करके आप क्या साबित करना चाहती हैं?
नमस्कार आप सबको, और अच्छा लगा कि आपने एक मुद्दे की बात उठाई है जैसे आप अमूमन उठाते हैं, क्योंकि आप ही के शोज होते हैं जिस पर हम महंगाई, बेरोजगारी इत्यादि पर चर्चा करते हैं, नहीं तो अधिकांश टीवी चैनल्स पर वो शो नहीं होते। खैर, आज का जो मुद्दा है, हमने किसी टीवी चैनल का बहिष्कार नहीं किया है, हमने सातों पत, सारे पत्रकारों का बहिष्कार नहीं किया है, हमने चौदह ऐसे शिरोमणियों के कार्यक्रम में जाने से मना करा है जहां हमें लगता है कि रोज हिंदू मुसलमान नफरत, विभाजन, गुस्सा, एक घी डालने का उस आग में काम होता है। हम इसमें भागीदार नहीं बनेंगे, ये हमारा डिसीजन है। मुझे ऐसा लगता है कि ये कार्यक्रम वो है जिनको देखकर एक आदमी खड़ा होता है और चार लोगों को नाम पूछकर गोली मार देता है ट्रेन चलती ट्रेन में। एक टीचर आठ साल के बच्चे को आगे बुलाती है मुजफ्फरनगर में, बाकी सहपाठियों से थप्पड़ मार के मारने को कहती है, साथ ही उसका धर्म भी बताती है। आज टीवी चैनल्स जो नफरत आपके घर में परोस रहे हैं, हम उसमें खानसामा नहीं बनना चाहते हैं। हम नहीं चाहते कि हमारी उसमें कोई भागीदारी हो। हम बाकी शोज पर जा रहे हैं, उन चैनल के बाकी शोज पर जा रहे हैं, उन चैनल के बाकी एंकर से बात कर रहे हैं। लेकिन अगर एक एजेंडा विशेष, अगर सत्ता के सामने नतमस्तक हुए लोगों से हम एंगेज नहीं करना चाहते, तो इस पर आप हमें किस तरह से दोषी ठहरा सकते हैं? आप सवाल पूछिए, और आप तो बड़े तल्ख सवाल पूछते हैं मुझसे। आप महंगाई पर, बेरोजगारी पर, आप 2004 से 14 और उसके पहले 70 साल का हमसे हिसाब मांगिए, आप लताड़िए हमें, हम तैयार हैं सवालों का जवाब देने के लिए। जो गलतियां हुई उसको हाथ जोड़ के माफी मांगने के लिए भी तैयार हैं।
कौन से सवाल आपसे पूछे जाएं अब आप तय करेंगी।
लेकिन आप मुझे बुलाकर मेरे नेता को,
अब राजनीतिक दल कंसल्टिंग एडिटर्स हो जाएंगे, एडिटर्स हो जाएंगे न्यूज चैनल्स के, सवालों से भाग रही हैं क्या आप?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, नहीं,
तमाम जो ये एंकर्स हैं उनके ट्विटर पर रिएक्शन जो आ रहे हैं, हम तो सवाल पूछेंगे, सवाल से भाग रहे हैं क्या आप, या उन सवालों के जवाब नहीं है?
कतई नहीं। आप इन च... मैं इन लोगों को मैं इन लोगों को चरण चुंबक बुलाती हूं, और इसलिए बुलाती हूं क्योंकि सत्ता के सामने ये नतमस्तक है। ये उस सरकार से जिसके पास संसाधन है, संस्थाएं हैं, जो नियम कानून बनाते हैं, उनसे सवाल नहीं पूछते हैं। ये सवाल नहीं पूछते विपक्ष से, ये विपक्ष को सीधे सीधे दोषी मानते हैं और आरोप लगाते हैं। तो आपकी एजेंडा चलाने वाली पत्रकारिता का हिस्सा हम नहीं बनना चाहते, इसमें क्या गलत है? ये वो लोग हैं जिन्होंने एक बार ये नहीं पूछा कि इस देश में नौ साल से प्रधानमंत्री ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करी। ये वो लोग हैं, और मैं थोड़े दुख के साथ कहती हूं, मैं पत्रकार रह चुकी हूं, आज एनबीए का स्टेटमेंट पढ़िए या भारतीय जनता पार्टी का स्टेटमेंट पढ़िए, दोनों एक दूसरे के प्रारूप नजर आते हैं।
क्या ये स्टेटमेंट भारतीय जनता पार्टी ने लिखा है? ये मैं जानना चाहती हूं। और कहां था ये national broadcasters and digital association जब सुप्रिया शर्मा पर देशद्रोह का मुकदमा हुआ? कहां था ये एसोसिएशन जब आप ही के साथी पत्रकार पर, अब वो दुनिया में नहीं रहे, उन्होंने मिर्जापुर में नमक रोटी दिलाने की खबर चलाने की खबर चलाई थी, उस पर उनके खिलाफ देशद्रोह का मुकदमा हुआ था? कहां थे ये पत्रकार जब एनडीटीवी का सार्वजनिक रूप से लिखकर बहिष्कार किया था बीजेपी ने? कहां थे ये पत्रकार जब प्रेस्टिट्यूट बुलाया गया था? प्रेस्टिट्यूट के शब्द को संवेदनशील करता है यहाँ पे, आप मुझसे बेहतर जानते हैं, मैं एक औरत होकर बोलना नहीं चाहती हूं। और कहां थे ये लोग? आपके चैनल पर पिछले एक महीने से अघोषित बहिष्कार है बीजेपी का। क्यों है? क्योंकि आपने एक सवाल पूछ दिया था इनके सांसद से, इसलिए बहिष्कार कर देंगे। क्यों नहीं तब बोला जा रहा है? क्यों नहीं स्वर में स्वर मिलाया जा रहा है? मेरा अपना मानना यह है कि आप एजेंडा चलाते रहिए, हम आपका मुंह थोड़ी बंद कर रहे हैं ना आपका हम एजेंडा डिसाइड, आप एजेंडा चलाइए, आप नफरत के बाजार को और बढ़ाइए, आप और उन्माद फैलाइए, हम उसमें घी डालने का आपका साथ नहीं दे सकते। और इसलिए हमने अपने गिरेबान में झांके, हमने लोकतंत्र के ऊपर एक बहुत बड़ा कदम उठाया है, हम इसका हिस्सा नहीं बनेंगे।
आप दो फाड़ कर रहे हैं पत्रकारिता को सुप्रिया श्रीनेत, कि तेरा पत्रकार मेरा पत्रकार, अब ये खेल शुरू कर दिया गया है कि ये तो जी कांग्रेसी खेमे का पत्रकार, ये गोदी या बीजेपी खेमे का पत्रकार।
और मैं आपको बता दूं, ये डिफिकल्ट निर्णय था, बहुत लोगों की, बहुत लोगों से जानकारी
उस मकाम पर पत्रकारिता को आप लाने पर आमादा हैं क्या?
कतई नहीं। मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूं। अभी आप बीजेपी के प्रवक्ता की पवन खेड़ा जी के साथ बाइट चला रहे थे, उस बीजेपी के प्रवक्ता ने कहा फारूक अब्दुल्ला जैसे लोगों को अपने साथ किया है। फारूक अब्दुल्ला इस देश के एक चुने हुए सांसद हैं, इस देश के एक राज्य के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। उन जैसे लोगों से आपका क्या मतलब है? क्योंकि वो मुसलमान हैं तो आप क्या बात साबित करना चाहते हैं कि वो टेररिस्ट हैं, कि वो उन्माद फैलाते हैं, कि वो आतंकवादी हैं? क्या कहना चाहते हैं आप? मैं जानना चाहती हूं उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जितने पत्रकार थे, क्या उन्होंने उस बददिमाग प्रवक्ता से पूछा कि फारूक अब्दुल्ला जैसे कहने का मतलब क्या है? आप इस देश में लोकसभा के चुने हुए सांसद के लिए यह शब्द का प्रयोग क्यों कर रहे हैं? और ऐसे लोगों के साथ आप क्यों चाहते हैं कि हम बैठे? हम बिल्कुल खेमे नहीं बांट रहे, ऐसे बहुत सारे पत्रकार हैं। आप मुझसे तीन सवाल कर चुके हैं और तीन असहज सवाल कर रहे हैं, लेकिन मैं तो नहीं मानती कि आप एजेंडा चला रहे हैं, ना हमारे लिए ना किसी और के लिए। मैं तो नहीं कहती कि आप एजेंडा धारी हैं, लेकिन अगर शुरू से आखिरी तक, एक मिनट,
ये तो आज तक की बात है, कल आपको एजेंडा लगने लगेगा। मैं ये पूछ रहा हूं सुप्रिया, जब एक बार ये धारा बह जाती है, जब बात हाथ से निकलती है, वो कहां तक जाएगी? दूर तक जाएगी ना? ये सिलसिला यहां थमेगा क्या?
भारत जोड़ो एक्चुअल तोड़ो, ये अगर आपके शो का एस्टन है तो हम आपके शो में क्यों आएंगे? आपके शो का एस्टन है कांग्रेस और विपक्ष हिंदुओं के खिलाफ, हम आपके शो में क्यों आएंगे? आपके शो का एस्टन है 2047 के गजबा प्लान पर स्ट्राइक, ये हम आपके शो में क्यों आएंगे? क्या मुद्दे हैं आज इस देश के? ये पत्रकार और पत्रकारिता की बात नहीं है संदीप जी, हम एक चीज बहुत जिम्मेदारी से भूल रहे हैं और वो चीज ये है कि लोकतंत्र में
ये आपको समझने में इतना वक्त लग गया या ये आपकी बौखलाहट है? ये बौखलाहट है, ये समझने में इतना वक्त कैसे लग गया?
नहीं, समझने में वक्त नहीं लगा, मैं अब आपको बताती हूं। हमारे अंदर थोड़ी सहिष्णुता ज्यादा है। हमें लगा कि बदलते हुए दौर को देखकर, हमें लगा हमारी दलीलों को देखकर, हमें लगा उमड़ती हुई भीड़ों को देखकर ये पत्रकार कोर्स करेक्ट करेंगे, लेकिन जो न्यूज रूम अब एडिटर नहीं पीएमओ के चपरासी अपने व्हाट्सएप से चला रहे हैं, उन न्यूज रूम से हमें कोई भी अपेक्षा नहीं रह गई है। जो एनबीए का लेटर है, अगर वो भाजपा के अनिल बलूनी जी जैसा लेटर दिखता है तो हम उनसे क्या अपेक्षा करें? आप मुझे बताइए।
आप ही से सीखा है, आप ही से सीखा है।
हो सकता है एक वक्त हिंदुस्तान की पत्रकारिता में आए जब सारे,
आपने कहा पीएमओ के चपरासी न्यूज रूम चलाने लगे, पीएमओ के चपरासी न्यूज रूम और अखबार और सब कुछ चलाते थे। 1975 में इमरजेंसी के दौर में 7000 पत्रकारों को गिरफ्तार किया गया था।
और उसके लिए मेरे नेता ने कहा है वो गलत था। Two wrongs don't make a right. जो गलत था वो गलत था, उसके लिए उन्होंने कहा है ये अनफॉर्चुनेट था, वो गलत था। आप तो कहते हैं अमृतकाल चल रहा है, अमृतकाल में आपका एजेंडा चलेगा, अमृतकाल में महंगाई पर, बेरोजगारी पर, आर्थिक असमानता, सब कुछ भूल जाइए संदीप जी। मैं 10 सेकंड में एक बात कह देती हूं और यह आईना आप मुझे दिल पर हाथ रख के बताइएगा, कोई चैनल चलाएगा। 48 घंटे हो गए अनंतनाग की आतंकी मुठभेड़ में सेना के ऑफिसर 2 और वहां के जेएनके की पुलिस के अधिकारी शहीद हो गए। इस देश के प्रधानमंत्री ने जश्न मनाया उस शाम को, इस देश के प्रधानमंत्री ने जाकर चुनाव प्रचार किया कल। इस देश के प्रधानमंत्री ने अभी तक एक शब्द श्रद्धांजलि का, संवेदना का एक शब्द नहीं बोला। और यह एक लंबी फहरिस्त है, 2021 से वो संज्ञान ही नहीं लेते। इस देश के प्रधानमंत्री जो क्रिकेटर की उंगली टूट जाने पर ट्वीट करते हैं, वो इस देश के सर्वोच्च बलिदान देने वाले वीर सपूतों के लिए एक शब्द नहीं बोलते। कोई मीडिया आपको दिख रहा है जो उस पर सवाल पूछे? अनवरत चलेगा मीडिया, अनवरत चलेगा हिंदू मुसलमान झगड़ा, पाकिस्तान, पाकिस्तान में आटा महंगा, हमारे यहां महंगाई क्या हो रही है? हमारे यहां रामेश्वर आग डबडबा के कहता है हमारी गुजर नहीं हो रही। कितने लोग दिखा रहे हो उसे, बताइए मुझे। तो मुझे लगता है कि हम उस नफरत का हिस्सा नहीं बनना चाहते। आपको रिस्पेक्ट करना चाहिए हमारा डिसीजन।
महेश वर्मा, नफरत का हिस्सा नहीं बनना चाहता विपक्षी गठबंधन, आप इसे फिर तानाशाही, असहिष्णुता, पत्रकारों की आवाज दबाना क्यों कहते हैं?
हमने हाथ
उनको नहीं मुद्दे पसंद, वो नहीं जा रहे, बात खत्म।
देखिए संदीप भाई, जो आपने सवाल इनसे पूछा उससे तो ये कन्नी काट गई। National development and inclusive alliance का पहला मतलब जो है, कहीं अगर समझ में आया तो जो आपने पूछा कि तेरा पत्रकार और मेरा पत्रकार, आपने ये हिमाकत तो कर दी, हिम्मत होती तो उन पत्रकारों का भी लिस्ट दे देती या दिलवा दिया जाता कि भाई ये ये पत्रकार जो है इनके पास हम जाएंगे, ये ये लोग हैं जो हमारे लिए सुविधाजनक हैं। तो सवाल यह है कि आज अगर ये स्थिति परिस्थिति बताकर और बनाकर आप 2024 का चुनाव लड़ने चले हैं तो इससे दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति कुछ नहीं हो सकती है।
तो ये क्या सत्ता पक्ष ने नहीं बनाई है?
आशुतोष जी यहाँ बैठे हैं, प्रधानमंत्री को खरी खरी सुनाते हुए सुन लीजिए,
महेश वर्मा, ये गोदी गोदी मीडिया जो ट्रेंड करता रहता है, सरकार से सवाल नहीं पूछे जाते, कोई सवाल पूछ भी ले और वो इस लिस्ट में शुमार है वो एंकर, तो उसके जेल जाने का अतीत भी याद दिला दिया जाता है। सरकार तलखी पर आ जाती है। नौ साल प्रेस कॉन्फ्रेंस ना करो, उसमें अभिव्यक्ति की आज़ादी पर कोई कुठाराघात नहीं होता। कोई किसी के यहाँ ना जाए और कह दे हम गेस्ट नहीं बनेंगे ऐसे शो में, तो इसमें अभिव्यक्ति की आज़ादी पर प्रहार हो जाता है।
यहाँ अभिव्यक्ति की आज़ादी और पत्रकारिता की परिभाषा ये ये गढ़ने का कोई काम नहीं हुआ है। जैसे आपने कहा कि मात्र एक चौदह एंकर हैं, जिसमें सात तो ऐसे हैं जिनके ऊपर ये मुकदमा कर चुके हैं, उनमें से कई को जेल भेज चुके हैं, और हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट इनके इस एक्ट के लिए, इसके इस कुकृत्य के लिए इनको फटकार लगाया है, इनको कहा है कि तुमने वो यहाँ पे मीडिया, आप देखिए अर्नव के साथ क्या हुआ, अमन चोपड़ा के साथ क्या हुआ, रोहित रंजन के साथ क्या हुआ, आज sudhir chaudhary के साथ क्या हुआ, सबके साथ।
कौन से मामले में? कौन से मामले में? सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा? नहीं, सुप्रीम कोर्ट ने कौन सी फटकार लगाई?
अर्नब गोस्वामी के को क्या क्या कहते हुए बेल दिया, क्या कहते हुए रिलीज दिया, आप मुझे बताओ ना।
सुप्रीम कोर्ट ने किसको फटकार लगाई? किसको फटकार लगाई? बताइए ना, फटकार मेरी जानकारी में इजाफा कीजिए।
स्वाभाविक रूप से जिन लोगों ने महाराष्ट्र गवर्नमेंट महाराष्ट्र गवर्नमेंट में महाराष्ट्र सरकार ने जिसने जहां पे ले जाके उनको जेल में ठूसा गया, मारा गया, पीटा गया, उनके साथ गलत किया गया, तो उसका हुआ ना। और मैं दूसरी बात कह रहा हूं, यहां आशुतोष जी ये बैठे हुए हैं, खरी खरी खोटी खोटी सुनाते हुए, तमाम आलोचना करते हुए एक किताब लिख डाली प्रधानमंत्री जी के ऊपर। कभी हमने उंगली नहीं उठाई कि आशुतोष जी आपको ये किसने हक दिया था कि हमें हमारे ऊपर आप उंगली उठाएंगे। प्रभु चावला जी, शुरू से इनके ऊपर ये आरोप लगा कि आरएसएस के बहुत टेलीपैथी व्यक्ति हैं, उनसे बड़े कॉर्डियल रिलेशन है, इनकी पत्रकारिता में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो झलकती है, लेकिन कभी हमने और आपने कभी मतलब बड़े चाव से इनके प्रोग्राम को देखा है, बड़े इत्मीनान से हम देखते थे। या सीधी बात ये करें, या ये India टुडे में रहे या इंडियन एक्सप्रेस में रहे, कहीं भी रहे, लेकिन इन्होंने अपने कभी पत्रकारिता के साथ कभी समझौता नहीं किया।
तो ये एक नंबर पर 180 देशों में
तो सवाल यह है कि आपके पास सारे टूल हैं, आपको संविधान, कानून, सब चीज, अगर कोई पत्रकार गलत करता है तो उसके साथ एक्शन भी आप लेते हो, मुकदमा भी करते हो।
फ्रीडम ऑफ प्रेस इंडेक्स जो पत्रकार, फिर आप चिल्लाने लगे,
और आज वो लोग नहीं नहीं आज वो वो चीरहरण हो रहा है, नहीं नहीं आज वो चीरहरण हो रहा है जो संदीप भाई, जिन लोगों ने 75 की इमरजेंसी में पानी पी पी के गाली दिया कांग्रेस को इसी बात के लिए कि देखो देखो इसका चाल चेहरा चरित्र किस तरह से इसने कलम को भी जो है पाबंद कर दिया, किस तरह से इसने कलम को भी नजरबंद कर दिया।
एक नंबर पर कैसे आ गए?
आज वही लोग INDIA Alliance में बैठ के क्या कुकृत्य कर रहे हैं। अरे एक लिस्ट भेज देते, और अगर इतनी हिम्मत थी, ये हिमाकत के बाद एक हिम्मत भी तो दिखाते कि हाँ ये आशुतोष जी हैं, संदीप जी हैं, प्रभु चावला जी हैं, इन लोगों के पास जो है हम जाएंगे।
आप जब इमरजेंसी की बात करते हैं, एक मिनट एक मिनट महेश भाई, जब आप एक मिनट महेश भाई, जब आप इमरजेंसी की बात करते हैं, लाल कृष्ण आडवाणी का बयान भी वो मैंने सुनवाया 2015 में, लाल कृष्ण आडवाणी ने अघोषित इमरजेंसी की ओर इशारा भी किया था, और आपके सहयोगी संबित पात्रा ने, और ये न जाने क्यों सुप्रिया श्रीनेत भी भूल गई कि वो तो सांसद हैं, सांसद हैं, उसी बात पर अटकी रही कि उनका बॉयकॉट होना चाहिए, मानो वो देश विरोधी ताकत हैं।
कमाल के
तो अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में क्या फारूक अब्दुल्ला उनकी पार्टी शामिल नहीं थे और उनके बेटे विदेश राज्य मंत्री नहीं थे? गलत कर दिया इसका मतलब अटल बिहारी वाजपेयी ने। एक राष्ट्र विरोधी के बेटे को अपनी सरकार में विदेश राज्य मंत्री बनाया हुआ था।
आज मैं आज के परिवेश में अगर बहुत बड़ा, अरे साहब साहब मैं ये कह रहा हूं कि हम कब कह रहे हैं, हम उससे नकार रहे हैं क्या?
नहीं, नकारी तो रहे हैं।
लेकिन आज की डेट में आप राजनीतिक कारणों से आपकी राजनीतिक जमीन अपनी, नहीं नहीं, आप राजनीतिक जमीन अपनी, अपनी राजनीतिक जमीन को कहीं खोजने के लिए, कहीं उसको पक्का करने के लिए आप देश के खिलाफ बोलेंगे। आप ये कहेंगे कि ऐसी घटनाओं को अंजाम दे दिया जाता रहेगा, नहीं तो पाकिस्तान से बात करिए, क्या मतलब बनता है इसका?
फारूक अब्दुल्ला आपके फारूक अब्दुल्ला आपके मंत्रिमंडल में शामिल थे,
मतलब क्या है? और इसका समर्थन सुप्रिया श्रीनेत करेंगी और पूरा देश करेगा।
ठीक है। अच्छा, अब मैं प्रभु चावला के पास चलता हूं। प्रभु चावला, सीधी बात बहुत की, मेरा सीधा सवाल, पत्रकारिता और सरकार के रिश्तों का और विपक्ष की राज्य जो हैं जहां उनकी सरकारें हैं उसको भी जोड़कर पूछ रहा हूं। मीठा मीठा गप गप, कड़वा कड़वा थू थू, पत्रकार और पत्रकारिता को लेकर क्या हाल ये हो गया है?
नहीं, मेरे को पत्रकार कहने में शर्म आ रही है इस वक्त। मैं चालीस साल से पत्रकारिता कर रहा हूँ और जैसे अभी वर्मा जी ने कहा कि मेरा विद्यार्थी परिषद से जुड़ाव रहा है और संघ की शाखाओं में भी गया हूँ। जब पत्रकारिता ज्वाइन की थी तो मेरा, आप कहते हैं, शारीरिक संबंध उनसे टूट गया था बिल्कुल। मेरी ये हमेशा शुरू में यही रही है प्रिंसिपल कि your voting intention should not reflect in your reporting. और मेरे को जब जर्नलिज्म ज्वाइन किया था तो मेरा जब प्रिंट जर्नलिज्म शुरू किया था मैंने पहले, उसमें ये था कि writer, reporter should be read and not seen. That was my decision. फिर मैंने जब टीवी शुरू किया था तो मेरा एक सोचना था कि जो एंकर है he should be seen and heard but not shout at everybody else. पर अब हो क्या रहा है कि सारा का सारा रोल बदल गया। जैसे प्रोडक्ट की डायवर्सिटी बदलती रहती है, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आ गई हैं, पहले मोटर की व्हीकल होती थी, डीजल की होती थी। तो पत्रकारिता का स्वरूप देखना, आजकल कपड़े कैसे पहनते हैं, किस तरह से बोलते हैं, वो हो गया है। पर मैं मुद्दे पे आना चाहता हूँ। ये हम लोगों के लिए, मतलब पत्रकारिता के लिए बहुत बड़ा बुरा दिन है जिसमें पत्रकारिता को, पत्रकारों को बांटा जा रहा है। सबसे पहले मेरा व्यक्तिगत ओपिनियन ये है कि किसी पत्रकार की फेवर में स्टेटमेंट देना किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, ये सबसे बड़ा मेरे लिए एक नॉन सर्टिफिकेट है, मेरी क्रेडिबिलिटी पे क्वेश्चन है। अगर कांग्रेस पार्टी कहती है हम प्रभु चावल के साथ खड़े हैं तो मैं कहूँगा मेरी पत्रकारिता आज से ख़त्म।
हम्म।
उससे ये साबित हो जाता है कि वो प्रूव करने जाते हैं कि ये पत्रकारिता हमारे साथ है। ये सब नहीं होना चाहिए। मैंने 40 साल के अंदर 11 प्रधानमंत्री देखे हैं। जब भी मैं कांग्रेस के नेताओं से मिलने जाता था, वो कहते तुम तो बीजेपी के हो, तुम एबीवीपी के हो, फिर भी वो मेरे से बात करते थे। सोनिया गांधी जी ने मेरे को इंटरव्यू नहीं दिया आज तक, सबको एक दो चार इंटरव्यू दिया, वो देती नहीं है, उनकी एक पॉलिसी है, मेरे कोई ऑब्जेक्शन नहीं है उसके ऊपर। राहुल गांधी इंटरव्यू नहीं देते, मेरे कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। अटल जी ने मेरे को इंटरव्यू टीवी पे नहीं दिया, मेरे को बोलते थे एडिटर जी मैं आपको टीवी पे इंटरव्यू नहीं करूंगा, आपके साथ सीधी बात नहीं करूंगा क्योंकि आप उल्टी बात करते हैं।
हम्म।
परंतु उन्होंने घर में मेरे को खाना भी खिलाया, मेरे साथ बात भी की। सोनिया जी जो हैं कभी मेरे साथ इंटरव्यू नहीं किया उन्होंने, मेरे से मिली और मेरे घर में भी आई। सवाल ये उस तरह की राजनीति के अंदर क्या होता था कि व्यक्तिगत क्या किसकी है, लोगों को, पत्रकारों को जाना चाहता था वो क्या लिखते हैं, क्या बोलते हैं। परंतु हमेशा अब क्या हुआ है कि अब, अब मैं कहूँ कि आज से देख रहा था आप ट्रेंड कर रहे थे, sandeep chaudhary एक ट्विटर पे ट्रेंड कर रहे थे, एक sandeep chaudhary एक तरफ, चौदह एंकर दूसरी तरफ। ये गलत बात है। सवाल ये है कि हम करना क्या चाहते हैं। मेरे जैसा hard half working, half hard working, semi retired journalist देख के तकलीफ होती है, क्योंकि अटल जी के ज़माने के अंदर मैंने अटल जी के खिलाफ स्टोरी लिखी और स्टोरी का मतलब फैक्चुअल स्टोरी लिखी, unfit to govern, is he fit to govern, उनको मैंने व्हील चेयर पे बिठा के कवर स्टोरी कराई, परंतु उसके बावजूद कोई नाराज़ नहीं हुआ।
मोदी जी के मैंने पाँच इंटरव्यू किए, हालाँकि 2008 के बाद उन्होंने मेरे को इंटरव्यू नहीं दिया, मेरे पुराने मित्र थे, आज मैं मिलता नहीं हूँ, आजकल चार पाँच साल से जब से मंत्री मंत्री मुख्यमंत्री बने वो नहीं मिलते।
नहीं, पर यहाँ पर दोनों तरफ से प्रभु चावला, प्रभु जी दोनों तरफ से मतलब जो राजनीतिक पॉस्चरिंग हो रही है कि अभिव्यक्ति की आजादी, पत्रकारिता के लिए हम लामबंद हो रहे हैं, असल पत्रकारिता पर दरअसल ये पत्रकारिता का संकट काल और गहराता जा रहा है क्या आपकी निगाह में?
सवाल ये कि अगर इन्होंने फैसला किए जी नहीं गहराता इस जाए कि पत्रकार अपने आप को कॉम्प्रोमाइज़ कर ले तो मैं क्या कर सकता हूँ उसके अंदर। अगर पॉलिटिकल, अगर, अगर पवन खेड़ा कहते हैं मैं आपके शो में नहीं आऊँगा, मत आइए भाई।
हम्म।
अगर अडवाणी जी कहते हैं मैं नहीं आऊँगा, मत आइए भाई।
थोड़ी मोटी चमड़ी रखी है ये, ये मुंह पर ऐसे उंगली रखकर मैं नहीं खड़ा हूंगा, आपको आना आइए मैं न्योता दूंगा, नहीं आना है आपकी मर्जी,
मेरी पत्रकारिता आपके ऊपर निर्भर नहीं करती है, मेरी पत्रकारिता जो हाँ, और उनका फैसला जिसके यहाँ जाना चाहते हैं। अगर यही मेरे शो में कोई नहीं आ चाहता, sudhir chaudhary आपके शो में नहीं आना चाहता, आप भी पंद्रह अगस्त के बाद बीजेपी के नेता मैंने सुना आपके शो में नहीं आते हैं, तो आपको इसकी चिंता क्यों करनी चाहिए?
मुझे कोई चिंता नहीं है।
नौ साल तक कांग्रेस के किसी भी प्रधानमंत्री ने, इतना जी ने मेरे को इंटरव्यू नहीं दिया, राजीव गांधी ने नहीं मेरे को इंटरव्यू दिया आखिर में नाइनटीन एटी नाइन में, क्योंकि मैंने पत्रकारिता करता था, मैं चाटुकारिता नहीं करता था। सवाल ये है कि पत्रकारिता को अपने आप को दिखाना चाहिए निष्पक्षता। आज की पत्रकारिता में शोर ज़्यादा, मैं इंटरव्यू करता, मैं आपकी दे रहा हूँ, आप भी करते हैं। मेरा बाईस मिनट के सीधी बात के अंदर मैं सात मिनट बोलता था। आज एंकर जो है एक घंटे के अंदर पचास मिनट खुद बोलते हैं, दस मिनट बाकी बीस लोगों को बोलने देते हैं। ये पत्रकारिता नहीं है। व्यूज़ अपने देने हैं आप, ठीक ही है, पर व्यूज़ को पत्रकारिता नहीं कहते हैं। एंकर का काम है सवाल पूछना, जैसे आप पूछ रहे हैं और मेरे को बोलने का मौका दे रहे हैं। आपने सुप्रिया को भी मौका दिया बोलने का, आपने बीजेपी के प्रवक्ता को भी दिया। पर ये जो पत्रकारिता एंकर्स की हो रही है दोनों तरफ से, जिस तरफ भी होता है, मैं देखता हूँ, मैंने टीवी देखना बंद कर दिया है, मैं देखता ही नहीं हूँ टीवी। और न्यूज़ चैनल्स की व्यूअरशिप कम होती चली जाती है, उसके लिए हम एंकर लोग रिस्पॉन्सिबल हैं। एंकर लोग आप ये चाहते हैं मैं नज़दीक किसके हूँ, कि मेरी सेल्फी किसके साथ खिंची हुई है, उसके ऊपर अगर पत्रकारिता चलती है कि मैं किससे ज़्यादा मिलता हूँ, मेरे को पार्टी में बुलाया जाता है, मेरे को राष्ट्रपति भवन में बुलाया जाता है, इसलिए मैं बड़ा इंपॉर्टेंट हूँ, तो पत्रकारिता अपने आप को छोटा बना रहा है। मैं सबसे बड़ा, मैं इसलिए हूँ मेरे प्रोफेशन के अंदर मैं प्राइम मिनिस्टर हूँ, आपके प्रोफेशन में आप प्राइम मिनिस्टर होंगे, आप मुख्यमंत्री होंगे। ये प्रवृत्ति बीजेपी के नहीं, कांग्रेस के मुख्यमंत्रियों में भी है, वो भी उससे मिलना चाहते हैं जिसको वो चाहते हैं। तो ये जो हो रहा है कि मेरा पत्रकार उसका पत्रकार, ये हम लोगों की गलती है।
ये सत्ता का चरित्र है, पर पत्रकारिता के चरित्र पर सवाल उठ गए हैं। बहुत बहुत शुक्रिया प्रभु चावला, हमेशा की तरह सीधी बात करते हुए। आशुतोष, पर यह बहिष्कार आप किस तरह से देख रहे हैं? ये कुछ एंकर्स का बहिष्कार करना, पत्रकारों को आईना दिखाया जा रहा है, या दरअसल ये अभिव्यक्ति की आजादी पर कहीं ना कहीं कुठाराघात तो है? फिर तो हर कोई कहेगा मेरे हिसाब से सवाल पूछ लो, मेरे हिसाब से मुद्दा तय करो तभी मैं आऊंगा।
संदीप, बातचीत शुरू करने के पहले मैं एक बात कह दूं कि इनमें से एक दो ऐसे पत्रकार हैं जिनके बारे में मेरा मानना है कि उनका नाम इस लिस्ट में नहीं होना चाहिए और कुछ बहुत सारे नाम छूट गए जिनका नाम इस लिस्ट में होना चाहिए। दो चीजें हैं मैं बिल्कुल स्पष्ट करना चाहूं। पहली बात तो यह है कि पत्रकारिता में और जहर फैलाने में फर्क होना चाहिए। दूसरा, अच्छी पत्रकारिता और घटिया पत्रकारिता दो अलग चीजें हैं। जो हेट मॉन्गर्स है, अगर उनको भी हम पत्रकार कहेंगे तो फिर हम सब लोगों को पत्रकारिता छोड़ देनी चाहिए। मैं हमेशा से मानता रहा कि पत्रकारिता कभी भी बाई पार्टीजन नहीं होती। मेरे अपने विचार है, मेरी अपनी विचारधारा है, मैं अपनी विचार अपनी विचारधारा के हिसाब से चीजों को करने की कोशिश करता हूं। आज के और हिंदुस्तान में नहीं, हिंदुस्तान के बाहर ऐसे अखबार हैं जिनके बारे में साफ कहा जाता है कि ये लेफ्ट लीनिंग न्यूज़पेपर्स हैं, दूसरे अखबार जिनके बारे में कहा जाता है राइट लीनिंग न्यूज़पेपर्स हैं। लेकिन क्या वो अखबार या वो वो टीवी चैनल्स, क्या वो तथ्यों को तोड़ मरोड़ करके गलत सही चीजें करते हैं क्या? क्या वो नफरत फैलाते हैं क्या? तो सबसे पहले तो हमें यह फर्क करना चाहिए कि नफरत फैलाने वाले लोगों को पत्रकार अगर हम मानेंगे तो संदीप जी आप खुद अपने साथ अन्याय करेंगे, अपने चैनल के साथ अन्याय करेंगे और पत्रकारिता के साथ अन्याय करेंगे। अब बहस इस पर हो सकती है कि, कि ये लिस्ट बननी चाहिए या लिस्ट नहीं बननी चाहिए। मेरा साफ तौर पर मानना है कि जो लोग नफरत फैलाते हैं उनकी लिस्ट सबके सामने होनी चाहिए। जनता को पता होना चाहिए कि कौन लोग समाज के अंदर नफरत फैला रहे हैं, कौन लोग समाज को तोड़ने का काम कर रहे हैं, किनकी वजह से समाज के अंदर वैमनस्य फैल रहा है, दंगे भड़क रहे हैं और क्या-क्या हो रहा है।
तो ये राजनीतिक, एक मिनट आशु, आशु, क्या ये राजनीतिक दल तय करेंगे? ये तो जनता जनार्दन तय कर सकती है। आम दर्शकों को न, नहीं समझ में आता क्या कि जहर फैलाया जा रहा है या नहीं फैलाया जा रहा है। They can kill you, figuratively speaking. Channel आपने बदल दिया और आप खत्म। ये जनता क्यों ना तय कर ले?
ये सब कहने में बहुत अच्छी बातें लगती संदीप, ये सब कहने में बहुत अच्छी बातें लगती है, बहुत खूबसूरत फ्रेज में आप बात करना चाहते हैं। हकीकत क्या है? हकीकत बहुत कड़वी है। हकीकत यह है कि आज की तारीख में जहर फैलाने वाले एंकर, जहर फैलाने वाले चैनल्स हैं और आधे उससे ज्यादा इसमें डर की वजह से, खौफ की वजह से, और आधे वो हैं जो अपना खाली बैंक बैलेंस देखते हैं। इनका पत्रकारिता से क्या लेना देना। हम जब पत्रकार बन रहे थे, पत्रकार बनना शुरू कर रहे थे, तो ऐसे इन इन्हीं चैनलों के मालिकों को देखकर लगता था कि काश मैं इन जैसा पत्रकार होता। आज उन सबों को देखकर मुझे शर्म आती है कि हमने इन लोगों के साथ कभी काम किया। यह स्थिति पैदा हो गई है, दिखाई नहीं पड़ता इन लोगों को क्या कि भाई आप हमारे हमें सिखाया गया था दंगे हो जाएंगे तो हिंदू और मुसलमान का नाम नहीं लेंगे, हमें यही तो सिखाया गया था ना। आज मुख्यमंत्री, एक, एक प्रदेश का मुख्यमंत्री बाकायदा नाम लिख के आइडेंटिफाई करता है कि ये हिंदू है, ये मुसलमान है, और पत्रकार उसमें उसमें गर्व महसूस करते हैं।
मेरा तो साफ तौर पर मानना है कि लिस्ट आई, बिल्कुल सही लिस्ट आई है, और अगर एक राजनीतिक पार्टी ये तय करना चाहता है,
तो उसके लिए एडिटर्स गिल्ड है जिसके आप एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबर हैं, प्रेस काउंसिल ऑफ India है, एनबीडीए है, ब्रॉडकास्ट एडिटर्स एसोसिएशन है, ये क्या कर रहे हैं? सब मुंह गांधी जी के तीन बंदर बने हुए हैं क्या कि राजनीतिक दल अब तय करने लगेंगे, वो ठप्पा लगाएंगे कि ये निष्पक्ष है हमारी निगाह में या निष्पक्ष नहीं है? हम बड़ी डेंजरस टेरिटरी में जा रहे हैं क्या?
मैं फिर कह रहा हूं संदीप, बिल्कुल डेंजरस टेरिटरी में नहीं जा रहे हैं। निष्पक्षता की बात मैं कर ही नहीं रहा, मैं तो सिर्फ यह कह रहा हूं कि नफरत फैलाने वाले लोग पत्रकार कैसे हो सकते हैं। सीधा सा प्लेन सिंपल। आप तय करिए कि आप, आप निष्पक्ष है, निष्पक्ष नहीं है।
नहीं, ये आपका बिना लार लपेट आप आपने बिल्कुल इसको अंडरलाइन कर दिया, नफरत फैलाने वाला पत्रकार नहीं हो सकता।
पत्रकारिता निष्पक्ष नहीं होती है। देखिए ये संदीप इस प्रकार से
पर ये इस तरह से पत्रकार का बहिष्कार किसका उद्धार हो रहा है? रामकृपाल सिंह, आप तजुर्बेकार हैं इस पैनल पर। देश का हो रहा है, सत्ता पक्ष का हो रहा है, विपक्ष का हो रहा है या आम जनता? उद्धार किसका हो रहा है या पत्रकारिता का?
संदीप जी, सवाल आपका जो है वो काफ़ी समय लेगा, उसका जवाब देने में बहुत बहुत संक्षेप में एक बात कहता हूँ और अपना अनुभव बताता हूँ। देखिए, जैसे हम लोग कहते हैं कि लोकतंत्र की एक परिभाषा है कि मैं आपकी बात से, आपके विचार से असहमत हूँ, लेकिन ये वादा करता हूँ कि आपकी अभिव्यक्ति की आज़ादी के लिए जीवंत लड़ता रहूँगा। ये सबसे बड़े जो लोकतंत्र रहा वहाँ के पत्थर पर लिखा हुआ है और हम मानते हैं कि यह बहुत खूबसूरत चीज़ है और यही होना चाहिए। देखिए, दो चीज़ें हैं, एक होता है कानूनी, एक होता है नैतिक। अगर कोई चीज़ कानूनन गलत हो रही है तो उसके लिए अदालत है।
हम्म।
एक जो आपने भी ये सवाल उठाया कि अगर कोई अनैतिक हो रही है तो उसके लिए जनता है। हम हम अपने ही मामले में जज नहीं हो सकते। वन कांट बी जज इन हिज ओन कॉज.
क्यों नहीं हो सकते जब हम लक्ष्मण रेखा खुद तय करने की हमेशा तर्क गढ़ते हैं?
नहीं नहीं नहीं, मैं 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 उसकी बात ही नहीं करता। मैं तो कभी, मैं, मैंने कभी नहीं कहा।
मैं एक मिनट रामकृपाल जी, एक एक छोटा सा ब्रेक ले रहा हूं क्योंकि ये ऐसी चीज है कि छोटे छोटे हिस्सों में चर्चा बेमानी हो जाएगी, थोड़ा वक्त मैं आपको दूंगा।
हाँ हाँ हाँ।
पर जब हम लक्ष्मण रेखा की पैरवी करते हैं कि भैया हमारे ऊपर कोई हस्तक्षेप ना करे, तो यहां पर हम ही जज ना करें तो कौन करेगा दूसरे को? क्या वो हक दे रहे हैं? आप क्या सोच रहे हैं इस बारे में? अपनी राय साझा कीजिए। अब बात पत्रकारों एंकर्स के बहिष्कार तक आ गई है, नौबत वहां तक आ गई है। ये राजनीतिक खेल हो रहा है या हमने अपनी गत ऐसी कर ली है? आप कह रहे थे रामकृपाल सिंह ब्रेक में जाने से पहले कि जनता को तय करने दीजिए, राजनीतिक दल क्यों तय करेंगे? जब पत्रकार अपनी लक्ष्मण रेखा हम खुद तय करते हैं कि नहीं जी कोर्ट भी नहीं आएगी, कोई सरकार कुछ ना करे, तो पत्रकारिता का धर्म हम निभा रहे हैं या नहीं, ये भी तो हमें तय करना होगा ना।
निश्चित रूप से देखिए संदीप जी, मैं केवल अपना एक अनुभव बता रहा हूँ। मैं करीब 89-90 में नवभारत टाइम्स का संपादक हुआ करता था लखनऊ में, और 84 में जब मिसेस गांधी की हत्या हुई थी तब भी मैं लखनऊ नवभारत टाइम्स में था। मैं संपादक नहीं था, बहुत छोटी भूमिका में था, लेकिन मैंने वो दौर भी देखा है। उसके बाद जिस तरह से अखबारों का रोल रहा, हम लोग रात रात भर लिखते थे, व्यक्ति हत्यारा होता है कौम नहीं। और उसके बाद 84 आप जानते हैं क्या हुआ था, सब कुछ छोड़िए।
हम्म हम्म
उसके बाद मैं आ रहा हूँ नाइन्टीज़ में जब अयोध्या में गोली चलाई गई थी, और बाकायदा प्रेस काउंसिल के सामने केस है, प्रेस काउंसिल ने कितने अखबारों को लताड़ा, किसी अखबार में आ रहा था, हमारे अखबार में आ रहा था, और इंडिया टुडे, पंद्रह लोग मारे गए। कुछ अखबारों ने नब्बे की संख्या दी थी, नाइन्टी हंड्रेड। तो ये जो ये जो चीज़ है, मैं केवल एक बात कह रहा हूं कि देखिए, पत्रकारिता, लोकतंत्र, ये बहती हुई गंगा की तरह है।
नहीं, बेलगाम घोड़े भी हो गए हैं क्या पत्रकार?
नहीं नहीं, मैं मैं बता रहा हूं।
हम्म
देखिए, हमेशा क्या होता है कि जब ये ये कहना कि हम अपनी लक्ष्मण रेखा तय करेंगे, ये बात बहुत पहले से 77 इमरजेंसी के बाद से ये शुरू हुआ था। जब इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी में एक, एक शब्द चलाया था कि डेवलपमेंटल जर्नलिज्म, विकासशील पत्रकारिता, इसका मतलब था कि कहीं से कुछ भी कोई अधिकार नहीं है तो वो विकासशील पत्रकारिता थी।
हम्म
और उस समय यह कहा गया कि तानाशाही, सॉरी, प्रगति, ये इमरजेंसी माइनस तो तानाशाही बराबर प्रगतिशीलता। तो ये जो ये जो था,
इमरजेंसी से कुछ सीखा है हमने अब, या घोषित इमरजेंसी अब भी है पत्रकारों पर?
नहीं नहीं, मेरा ये कहना है कि देखिए, मेरा ये कहना है कि जो समय, जो सच नहीं रहेगा, झूठ साबित होगा, वो जनता उसको बिल्कुल किनारे करती जाएगी। देखिए, हिंदी फिल्मों में एक दौर था, चिकना चेहरा राजेश खन्ना चलते थे ना, अचानक एंग्री यंग मैन का दौर आया।
हम्म
लेकिन मैं ये कहता हूं कि हमेशा क्या है कि जो चीजें समाज में मासेस, मासेस जो है, जो मेहनत कश जनता है, जो फौलाद और गेहूं पैदा करती है, वो सामाजिक, वो जमीनी हकीकत को ज्यादा अच्छी तरह जीती है।
हम्म दस सेकंड में सर। हम्म
वो जानती है सच क्या है और कौन डिजर्व करता है, कौन सरवाइव करेगा, कौन नहीं करेगा, यह फैसला जनता करेगी।
और ये जनता करेगी, पर जनता देखिए पोस्ट ट्रूथ वर्ल्ड भी है, जो उन्हें अच्छा लगता है, जो वो समझते हैं सच है, उसको ही अंतिम सत्य भी मान लेते हैं। और यहाँ पर पत्रकारिता की जिम्मेदारी और हमारा धर्म भी सामने आ जाता है कि हम निष्पक्ष तरीके से असल बात आपके सामने पेश करें। लेकिन राजनीति भी हावी हो रही है क्या? आप अपनी राय साझा कीजिए। रामकृपाल जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अंतिम पड़ाव, जनता की राय।
पत्रकारों का बहिष्कार किसका होगा उद्धार? जनता क्या कह रही है आपके सामने? निर्भय श्रीवास्तव है चंडीगढ़ से, कह रहे हैं बहुत से पत्रकार विपक्ष को बोलने नहीं देते, India का कदम सही है। तो वहीं राम कुमार सक्सेना है बरेली यूपी से, वो कह रहे हैं पत्रकारों को भी देखना जरूरी है कि वो निष्पक्ष हैं या नहीं, यानी कि हमें अपने गिरेबान में झांकना होगा, दूसरों से सवाल पूछते हैं, अपनों से भी पूछना होगा। नमस्कार।